नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके YouTube channel कैल लर्निंग पॉइंट में। मैं हूं KHUSHHAL सिंह। आज आपको कुछ इस टाइप के क्वेश्चन सिखाएंगे जो कि सभी परीक्षाओं में कई बार पूछे जा चुके हैं और इनको बहुत ही कम समय में आपको करना सिखा देंगे। इसके लिए वीडियो आपको पूरा देखना। चलिए देखते हैं ये इस टाइप के क्वेश्चन। यदि किसी संख्या का दस प्रतिशत उसी संख्या के बीस प्रतिशत से चार कम है तो संख्या ज्ञात करनी है। क्वेश्चन को समझ लीजिए, एक संख्या है जिसका दस प्रतिशत उसी संख्या के बीस प्रतिशत से चार कम है, तो उस संख्या को ज्ञात करना है। क्या करना है आपको, ध्यान दीजिए, यहाँ पर मात्र पाँच सेकंड में आप इसको सॉल्व करना सीख जाएंगे। क्या करना है, ये आपको चार लिख लेना है, गुणा आपको सौ लिख लेना है, बटे में ये बीस और दस इनका अंतर लिख लेना है। अंतर मतलब घटाना लिख लेना है। बीस को बीस में से दस को घटा दीजिए, कितना आया दस। बस इसको सॉल्व कर लेना है। एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, क्या बचा दस गुणा चार, दस गुणा चार होता है चालीस। आपका आंसर आ गया, बहुत ही जल्दी आपका आंसर आ गया। क्या करना है, जितना कम या ज़्यादा दिया जाए उसको लिख लीजिए, गुणा सौ कर दीजिए और इन दोनों प्रतिशत का अंतर बटे में लिख दीजिए और उसको सॉल्व कर लीजिए। तो इतने जल्दी आप सॉल्व कर पाएंगे। चलिए देखते हैं इसी प्रकार का नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये रहा आपके सामने क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है, यदि किसी संख्या का पचास प्रतिशत उसी संख्या के तीस प्रतिशत से एक सौ चालीस अधिक है तो उस संख्या को ज्ञात करना है। संख्या को ज्ञात करना, ऑप्शन आपके सामने ए बी सी डी, इन चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही है। तो जैसे अभी बताया था उसी तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करके इसमें से एक आंसर बताना है। इसके लिए आपको वीडियो को रोककर इस क्वेश्चन को सॉल्व करके इन चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही है उसको आप ढूंढ सकते हैं। चलिए कर लीजिए। मुझे आशा है कि आपने वीडियो रोक कर ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया होगा और ऑप्शन भी टिक कर लिया होगा। चलिए करना क्या है, सॉल्व करके देखते हैं आपका आंसर क्या सही आया है। क्या करना होता है, जितना यहाँ कम या अधिक दिया है उतना लिख लीजिए। एक सौ चालीस अधिक है तो एक सौ चालीस लिख लो। गुणा कितने से करना होता है, सौ से। बटे में क्या लिखते हैं, पचास और तीस प्रतिशत में है, इनका अंतर लिखते हैं। क्या करते हैं, इनका अंतर लिखते हैं। पचास में से तीस घटाया, कितना आया बीस, बीस लिख लिया। अब इसको हल कर लीजिए। एक जीरो से एक जीरो काट दी, दो से एक काट दीजिए, दो सत्ते चौदह और जीरो, और सात सत्तर गुणा दस बचेगा। सत्तर गुणा दस करेंगे तो आपका आ जाएगा सात सौ। ऑप्शन आपका सही हो जाता है बी ऑप्शन। क्या आपका यही आंसर सही आया? वेरी गुड, आपने सही किया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। ये रहा क्वेश्चन आपके सामने। यदि किसी संख्या का अस्सी प्रतिशत उसी संख्या के पचास प्रतिशत से तीन सौ साठ अधिक है तो संख्या ज्ञात कीजिए। तो संख्या को ज्ञात करना सेम।
Welcome to Learning Point.
Same उसी तरीके से करना है। चलिए आप सॉल्व करके इस क्वेश्चन का आंसर बता दीजिए, क्या है इसका आंसर। वीडियो को रोककर आप इस पर कमेंट करिए कौन सा आंसर है। जी हाँ, आपने वीडियो को रोककर सॉल्व कर लिया होगा। चलिए आप आपको इसको सॉल्व करके दिखा देते हैं। क्या करना है, आपको 360 लिख लेना है, गुणा कर देना है 100 से, बटे में 80 और 50 को घटा कर लिखना है कितना, 80 में से 50 घटाए 30। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, एक जीरो से एक जीरो काट दिया, तीन से भाग दो, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, जीरो में जीरो बार। अब 120 गुणा 10 आया, 120 गुणा 10 आएगा तो ये हो जाएगा आपका 1200। आंसर आपका आ गया 1200। कितना आ गया, 1200। ऑप्शन सही हो जाता है आपका, बी ऑप्शन सही हो जाता है। भागिएगा मत, आपके लिए एक क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिखाया जाएगा। आपको, आप इस तरीके के क्वेश्चन करना सीख चुके हैं तो इस क्वेश्चन का आपको आंसर ज़रूर कमेंट में लिखना है। और यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए देखते हैं आपके लिए होमवर्क। तो ये रहा क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन है, यदि किसी संख्या का 90% उसी संख्या के 10% से 16 अधिक है तो संख्या ज्ञात करना है। ऑप्शन है ए 70, बी 80, सी 40, डी 20। इसमें से जो सही ऑप्शन है उसको आपको कमेंट बॉक्स में सॉल्व करके बताना है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हों, वीडियो समझ में आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार के वीडियो आपको मिलते रहेंगे हमारे चैनल पर। मैथ सिखा देंगे आपको, मैथ में होशियार बना देंगे और नंबर कम नहीं आने देंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।